Hello frnd, kaise ho aap sab log। Friend, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड, आज की मेरी यह वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि फ्रेंड ये सभी पीएफ मेंबरों के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी की बात है। यहाँ पर पीएफ विड्रॉ को लेकर श्रम रोजगार मंत्रालय ने एक press release भी जारी कर दी है pf form 31 को लेकर। इसलिए फ्रेंड वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें और वीडियो को एंड तक जरूर देखें। फ्रेंड, अभी तक क्या होता था कि हम जब भी अप्लाई करते थे विड्रॉ करने के लिए तो कम से कम 15 से 20 दिन लग जाते थे और बहुत केसों में इससे ज़्यादा समय भी लग जाता था। उसके बाद भी हमारा क्लेम अंडर प्रोसेस ही बताता था। लेकिन फ्रेंड, अब जो श्रम रोजगार मंत्रालय ने एक press release जारी की है, इसमें एकदम क्लियर कर दिया है कि अब आपका क्लेम जो PF advance को लेकर है उसको 2 से 3 दिन में सेटल कर दिया जाए। और इस press release में यही बताया गया है कि अब जब भी आप विड्रॉ करने के लिए अप्लाई करेंगे तो आपका क्लेम सिस्टम चेक करेगा। इसमें ना तो कोई अधिकारी और ना ही कोई ऑफिसर आपका क्लेम चेक करेगा। सिस्टम ऑटोमेटिक आपकी केवाईसी और जो भी आपकी अप्लाई करने की डिटेल्स है वो चेक करके आपका क्लेम सेटल कर देगा। और फ्रेंड, दूसरी बात, अगर आपकी इसमें कोई भी पर्सनल डिटेल में कुछ भी गलत है तो सिस्टम आपका फॉर्म रिजेक्ट नहीं करेगा, बल्कि आगे ऑफिसर के पास फॉरवर्ड कर देगा। फ्रेंड देखिए, एक press release हमारे सामने है। इससे पहले epfo ने एक सर्कुलर भी जारी किया था ऑटो क्लेम को लेकर, जो कि 16 अप्रैल 24 को इशू किया गया था। इसे बताया गया था कि अगर आप पीएफ से एडवांस विड्रॉ करते हैं तो उसकी जो लिमिट है एडवांस निकालने की, उसको 50,000 से बढ़ाकर 1 लाख रुपए कर दिया गया था। और जो भी सिस्टम में कुछ बदलाव करना था, कुछ अपडेट करना था सिस्टम में, वो भी यहाँ पर epfo ने कर दिया था, जिससे ऑटो क्लेम का जो भी प्रोसीजर है उसको स्टार्ट कर दिया जाए। फ्रेंड, अब चलते हैं press release पर। फ्रेंड देखिए, अब जब भी आप PF advance में इलनेस, एजुकेशन, मैरिज या हाउसिंग के लिए PF advance से विड्रॉ करते हैं तो आपका क्लेम 2 से 3 दिन के अंदर सेटल कर दिया जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक मेंबर है जिनका नाम अनिरुद्ध प्रसाद है, जिन्होंने 9/5/24 को 68J के तहत बीमारी के लिए पैसे निकालने के लिए ऑनलाइन अप्लाई किया था और उनका क्लेम 3 दिन के अंदर सेटल कर दिया गया, जो कि 11/5/24 को सेटल कर दिया गया था, जिनके अकाउंट में 92,143 रुपये की राशि ट्रांसफ़र की गई। और इसके अलावा और भी बहुत सारे मेंबर हैं जिनका क्लेम 2 से 3 दिन के अंदर सेटल कर दिया गया। और फ्रेंड, इसमें नीचे यही बताया गया है कि epfo ने अपने करोड़ों सदस्यों के लिए जीवन यापन को सुगम बनाने के लिए अब शिक्षा, विवाह और आवास के उद्देश्यों के लिए।
अग्रिम राशि के दावों का ऑटो मोड से निपटान शुरू किया है। epfo ने स्वैध दावा समाधान या ऑटो क्लेम सॉल्यूशन शुरू किया है, जिसके तहत दावे को बिना किसी मानवीय हस्तक्षेप के आईटी सिस्टम द्वारा स्वचालित रूप से संसाधित या प्रोसेस किया जाता है। दावा निपटान का ऑटो मोड अप्रैल 2020 में बीमारी के लिए अग्रिम राशि के उद्देश्य से शुरू किया गया था। अब इसकी सीमा को बढ़ाकर एक लाख रुपए कर दिया गया है। चालू वर्ष के दौरान लगभग 2.25 करोड़ सदस्यों को इस सुविधा का लाभ मिलने की आशा है। फ्रेंड, आप सबको पता ही है कि लॉकडाउन में भी ऑटो क्लेम का सिस्टम स्टार्ट किया गया था, जिससे काफ़ी मेंबरों को इससे फ़ायदा हुआ था। फ्रेंड, उसके बाद वित्तीय वर्ष 2023-24 के दौरान epfo ने लगभग 4.45 करोड़ दावों का निपटान किया, जिसमें से सात प्रतिशत से अधिक दो पॉइंट चौरासी करोड़ दावे अग्रिम दावे थे। वर्ष के दौरान निपटान गए कुल अग्रिम दावों में से लगभग नवासी पॉइंट बावन लाख दावों का निपटान ऑटो मोड का उपयोग करके किया गया। ईज ऑफ लिविंग यानी जीवन यापन में आसानी को सुगम बनाने के लिए ऑटो क्लेम समाधान अब ईपीएफ योजना उन्नीस सौ बावन के अनुच्छेद 68 के शिक्षा और विवाह के उद्देश्य से और 68 बी आवास के उद्देश्य के तहत सभी दावों के लिए बढ़ा दिया गया है। इसके अलावा इसकी सीमा को पचास हज़ार रुपये से बढ़ाकर दो गुना एक लाख रुपये कर दिया गया है। इस कदम से epfo के लाखों सदस्यों को लाभ पहुँचने की उम्मीद है। निपटान या ऑटो सेटलमेंट के तहत पूरी प्रक्रिया मानवीय हस्तक्षेप के बिना आईटीआई प्रणाली द्वारा संचालित है। केवाईसी पात्रता और बैंक सत्यापन के साथ कोई भी दावा आईटीआई टूल द्वारा स्वचालित रूप से भुगतान के लिए संसाधित या प्रोसेस किया जाता है। इसके परिणाम स्वरूप ऐसे अग्रिमों के लिए दावा निपटान की अवधि 10 दिन से घटाकर तीन चार दिन के भीतर रह जाती है। सिस्टम द्वारा विधि मान्य नहीं होने वाले दावों को लौटाया या अस्वीकार नहीं किया जाता। इसके बाद उन्हें दूसरे स्तर की जांच और अनुमोदन के लिए भेजा जाता है। फ्रेंड, अब यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि अनुच्छेद 68 के और 68 बी क्या है। फ्रेंड, इसके लिए पीएफ ने एक पीडीएफ भी जारी कर रखी है। फ्रेंड, ये देखिए पीडीएफ हमारे सामने है। फ्रेंड, उसके बाद पैरा 68 के के नीचे बताया गया है for marriage of self daughter son brother sister. अगर आप अपनी शादी के लिए या फिर भाई बहन की शादी के लिए या फिर बेटे बेटे की शादी के लिए या उनकी पढ़ाई के लिए जो भी आप एडवांस निकालना चाहते हैं, वो आपका 50 परसेंट शेयर प्लस में इंटरेस्ट इन दोनों को मिलाकर आपको एडवांस दे दिया जाएगा। लेकिन फ्रेंड, इसके लिए आपकी कम से कम सात साल की सर्विस होनी चाहिए, जिसमें आप तीन बार अपना एडवांस निकाल सकते हैं। फ्रेंड, उसके बाद आता है हाउसिंग का। फ्रेंड, उसके बाद देखिए सिक्सटी एट बी के नीचे लिखा हुआ है, अगर आप मकान के लिए मकान खरीदना चाहते हैं या फिर बनाना चाहते हैं, उसके लिए भी यहाँ पर आप एडवांस निकाल सकते हैं। इसके लिए आपकी कम से कम पाँच साल की सर्विस होनी चाहिए, जिसमें आप एक बार एडवांस निकाल सकते हैं, वो भी अपने मकान के लिए।
फ्रेंड, उसके बाद यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है, दावों को दायरे का विस्तार आवास, विवाह और शिक्षा उद्देश्यों के साथ साथ उसमें वृद्धि से सीधे तौर पर अनेक सदस्यों को कम से कम संभावित अवधि के भीतर अपने धन का लाभ उठाने में मदद मिलेगी, जिससे उन्हें अपनी शिक्षा, विवाह या आवास संबंधी अवस्थाएँ तत्काल पूरी करने में पर्याप्त सहायता मिलेगी। इसे 6 मई 2024 को पूरे भारत में शुरू किया गया है और तब से epfo ने त्वरित सेवा प्रदान करने वाली इस पहल के माध्यम पैंतालीस पॉइंट पचानवे करोड़ रुपए के लिए तेरह हज़ार ग्यारह मामलों को मंजूरी दे दी है। मतलब फ्रेंड, जो भी पीएफ के जितने भी पीएफ ऑफिस है, कार्यालय हैं, क्षेत्र है, उन सभी को यहाँ पर ऑटो क्लेम की सुविधा के लिए मंजूरी दे दी गई है। मतलब फ्रेंड, अब आप इलनेस के लिए, शादी के लिए या फिर पढ़ाई के लिए या फिर मकान बनाने के लिए अगर आप पीएफ से एडवांस विड्रॉ करते हैं और आपको जो भी पीएफ अमाउंट है वो एक लाख तक एलिजिबल होता है तो आपका क्लेम तीन से चार दिन के अंदर सेटल कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड, ये अपडेट आप सभी पीएफ मेंबरों के लिए थी। अब आप आसानी से पीएफ से अपना एडवांस निकाल सकते हैं। तीन चार दिन के अंदर ही आपका क्लेम सेटलमेंट कर दिया जाएगा, वो भी ऑटो क्लेम के द्वारा, जिसमें कोई परेशानी नहीं होएगी, ना तो आपको कोई फॉर्म रिजेक्ट होगा।